अगर आपको अपना खुद का Theme Create करना है तो Create New बटन पे क्लिक कीजिए। नेम टाइप कीजिए। अगर आपको कवर पेज के लिए Theme Create करना है तो टाइटल बटन पे क्लिक कीजिए। और अगर इनर पेजेस के लिए करना है तो पेज बटन पे क्लिक कीजिए। थीम्स में बैकग्राउंड अप्लाई करने के लिए बैकग्राउंड बटन पे क्लिक कीजिए। आप अपने खुद के बैकग्राउंड ब्राउज बटन पे क्लिक करके इंसर्ट कर सकते हैं। मनचाहा बैकग्राउंड अप्लाई करने के लिए कोई भी एक बैकग्राउंड पे क्लिक कीजिए। फ़ोटोज़ पे फ्रेम्स अप्लाई करने के लिए फ्रेम्स बटन पे क्लिक कीजिए। आप अपने खुद के फ्रेम्स ब्राउज बटन पे क्लिक करके इंसर्ट कर सकते हैं। मनचाहा फ्रेम अप्लाई करने के लिए फ़ोटो को सिलेक्ट करके फ्रेम पे क्लिक कीजिए। थीम्स पे क्लिप आर्ट अप्लाई करने के लिए क्लिप आर्ट बटन पे क्लिक कीजिए। आप अपने खुद के क्लिप आर्ट ब्राउज करके इंसर्ट कर सकते हैं। मनचाहा क्लिप आर्ट इंसर्ट करने के लिए क्लिप आर्ट पे क्लिक कीजिए। आप इसे रिसाइज करके कहीं भी प्लेस कर सकते हैं। टाइटल इंसर्ट करना हो तो टाइटल बटन पे क्लिक कीजिए। टाइटल टाइप कीजिए। फॉन्ट चेंज करना हो फॉन्ट बटन पे क्लिक कीजिए। मनचाहा फॉन्ट सिलेक्ट कीजिए। साइज़ चेंज करना हो तो साइज़ बटन पे क्लिक कीजिए। साइज़ सिलेक्ट कीजिए। टाइटल को बोल्ड या इटैलिक करना हो तो बोल्ड और इटैलिक बटन पे क्लिक कीजिए। टाइटल का कलर चेंज करना हो तो फॉन्ट कलर बटन पे क्लिक करके कलर सिलेक्ट कीजिए और ओके बटन पे क्लिक कीजिए। आपने जो भी Theme Create की है, उसे आप किसी भी कैटेगरी में सेव कर सकते हैं। आप New कैटेगरी बटन पे क्लिक करके अपनी खुद की कैटेगरी बना सकते हैं। बनाई हुई Theme को सेव करने के लिए सेव बटन पे क्लिक कीजिए।